जन्म जन्म जो साथ निभाए, एक ऐसा बंधन बन जाए।
Rakhi Sawant इन दिनों अपनी शादी को लेकर काफ़ी सुर्खियों में हैं। अब मीडिया में उनको लेकर एक नई बात सामने आ रही है। दरअसल राखी सावंत प्रेग्नेंट थीं और उन्हें मिसकैरेज से भी गुजरना पड़ा था। राखी ने एक सेलिब्रिटी फोटोग्राफर से बात करते हुए कहा है कि वो प्रेग्नेंट थीं और उन्होंने ये बात बिग बॉस मराठी में बताई भी थी, लेकिन उस समय सभी को उनकी ये बात मजाक लगी थी, किसी ने इसे सीरियस नहीं लिया था। इसके अलावा राखी Adil खान दुर्रानी के साथ शादी करके काफ़ी चर्चा में हैं। राखी का कहना है कि उन्होंने Adil से शादी कर इस्लाम कबूल कर लिया है और अपना नाम फातिमा रख लिया है। राखी सावंत ने 6 साल छोटे पेशे से एक बिजनेसमैन Adil खान दुर्रानी के साथ शादी रचाई है। उन्होंने शादी के बाद अपना धर्म परिवर्तन कर अपना नाम फातिमा रख लिया। अब हाल ही में उन्हें burqa में स्पॉट किया गया है। राखी की शादी की जो फोटोज वायरल हुई थी उसमें भी उनके साथ एक मौलवी नजर आ रहा था। राखी की शादी को अब लव जिहाद से भी जोड़कर देखा जा रहा है। अब ये राखी की नई नौटंकी है या वाकई इस बार वो असल जिंदगी में भी ड्रामा कर रही हैं, इसे बता पाना काफ़ी मुश्किल है। वैसे आप क्या सोचते हैं, अपनी बात हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
जन्म जन्म जो साथ निभाए, एक ऐसा बंधन बन जाए।